Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिंदी व्याकरण के टॉप टेन क्वेश्चंस जो कि वर्तनी से संबंधित क्वेश्चंस रहेंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और लास्ट में आपको कमेंट करके बताना है कि आपके दस में से कितने क्वेश्चन सही निकले हैं। इसके साथ ही यदि आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे, वहां पर जाकर आप पहले के वीडियो भी देख सकते हैं। और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। आपको बताना है कि स्थायी शब्द का शुद्ध वर्तनी रूप कौन सा है। आपके पास चार ऑप्शन हैं, आप देख सकते हैं, इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि स्थायी का शुद्ध वर्तनी रूप क्या होगा। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सी होता है, ऑप्शन नंबर सेकेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। जल्दी शब्द का शुद्ध वर्तनी रूप क्या होगा ये आपको बताना है। आपके पास चार ऑप्शन है, आप देख सकते हैं, इनमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि जल्दी का शुद्ध वर्तनी रूप क्या होगा। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सेकेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। प्राक्तन का शुद्ध वर्तनी रूप क्या होगा ये आपको बताना है। आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि प्राक्तन का शुद्ध वर्तनी रूप क्या होगा। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है, यानी कि शुद्ध वर्तनी रूप में कौन सा शब्द लिखा हुआ है ये आपको बताना है। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, क्षेत्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि कौन सा शुद्ध वर्तनी रूप में लिखा हुआ है। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सेकंड, रासायनिक। रासायनिक शुद्ध वर्तनी रूप ये है जो कि सेकंड ऑप्शन में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। प्रतिवादी का शुद्ध वर्तनी रूप क्या होगा ये आपको बताना है। चलिए देखते हैं। आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। उत्सव का शुद्ध वर्तनी रूप क्या होगा ये आपको बताना है। चलिए देखते हैं।
तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सेकंड, उत्सव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। ज्येष्ठ का शुद्ध वर्तनी क्या होगा ये आपको बताना है। चलिए देखते हैं। आपके पास चार ऑप्शन, इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। चलिए देखते हैं करेक्ट आंसर कौन सा है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर फोर, ज्येष्ठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि कौन सा शुद्ध वर्तनी रूप में लिखा हुआ है। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सेकंड, अंतर्धान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपको शुद्ध वर्तनी रूप वाला शब्द निकालना है, यानी कि कौन सा करेक्ट है ये आपको बताना है। चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number third. So friends, ये थे हिंदी व्याकरण के टॉप टेन क्वेश्चंस जो कि वर्तनी से संबंधित है। फ्रेंड्स, अब आपको कमेंट करके बताना है कि आपके दस में से कितने क्वेश्चन सही निकले, और ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि आगे ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ग्रामर से यानी कि हिंदी ग्रामर से और पर्यावरण अध्ययन के साथ साथ अन्य सब्जेक्ट के भी क्वेश्चन आते रहेंगे। सो फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.